नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मेष राशि वालों, राहु केतु का महापरिवर्तन हो रहा है। राहु मेष राशि में यानी लग्न में आ रहे हैं 12 अप्रैल को और केतु आपके विवाह भाव में तुला राशि में बैठ जाएंगे। तो आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा आने वाले डेढ़ सालों के बीच, चलिए जानते हैं विस्तार से। तो देखिए, जो केतु हैं 12 अप्रैल 2022 को दोपहर तीन बजकर इकतीस मिनट पर अपनी उच्च राशि से निकलकर तुला राशि में आएंगे। अब केतु की जो रफ्तार है ना वो धीमा है और एक ग्रह एक राशि से दूसरी राशि में जाने में वो 18 महीने का समय लेते हैं। और वैदिक ज्योतिष में केतु को छाया ग्रह कहा गया है, जिनकी चाल हमेशा उल्टी रहती है, यानी वो वक्री चलते हैं पीछे की तरफ। अब वैदिक ज्योतिष के अनुसार केतु जो हैं वो व्यक्ति पर गहरा प्रभाव डालते हैं और जिस व्यक्ति की कुंडली में केतु की स्थिति उत्तम होती है वह सुख समृद्धि ऐश्वर्यपूर्ण जीवन जीता है। समाज में नाम सम्मान रुतबा होता है। ऐसे लोग विपरीत और अशुभ केतु, अ, अगर ऐसे में अगर आपका कुंडली में केतु विपरीत प्रभाव दे तो दिमाग में गलत कार्य करने का आइडिया या फिर वैराग्य की तरफ केतु ले जाता है। अब सब विशेषता है यहाँ पर केतु का, लेकिन केतु जो है ना व्यक्ति को कुशलता भी देता है, न्याय की गहरी भावना देता है, मीठी वाणी भी केतु ही देता है और यहाँ तक कि विनम्रता भी व्यक्ति को केतु देता है। संघर्ष और टकराव से बचने का जो चतुर रणनीति होती है वो केतु ही के कारण ही होता है। व्यक्ति के जीवन में संतुलन, अब तुला में आएंगे तो संतुलन भी देगा और सुखद और सुंदर तरीके से कार्य को करने का गुण भी देगा। तो ऐसे में केतु का प्रभाव आपके जीवन पर क्या पड़ेगा ये तो हम जानेंगे विस्तार से, लेकिन उसके पहले एक और बात, किसी भी व्यक्ति को स्वयं कोई भी स्वतंत्र परिणाम नहीं देता केतु, क्योंकि केतु किसी भी व्यक्ति की कुंडली में जिस भाव में बैठता है ना उस भाव के स्वामी के अनुरूप फल देता है। अब यहाँ तुला पर बैठे हुए हैं, तुला राशि में, तो ऐसे में अगर केतु का प्रभाव अन्य सात ग्रहों यानी कि सूर्य, चंद्रमा, मंगल, शनि, शुक्र, बृहस्पति, बुध की युति और दृष्टि पर निर्भर करता है, तो केतु अन्य ग्रहों की तरह अपनी दशा अवधि में व्यक्ति को वैसा ही परिणाम देता है जैसे ग्रह उनके साथ जुड़ते हैं। तो केतु जिस भी भाव में स्थित होता है उस भाव का निम्न फल देता है और अलगाव का भी यह ग्रह माना जाता है। तो केतु कर्म प्रधान ग्रह है, अच्छे और बुरे दोनों ही प्रकार के कर्मों का प्रतिनिधित्व करता है। ऐसे में कर्म जीवन का अंतिम चरण केतु से प्रभावित होता है और शुरुआती चरण राहु का प्रभाव होता है। तो केतु किसी भी व्यक्ति के विचार, गहन विश्लेषण, ये चीजें केतु देता है। स्थिरता, जीवन का उद्देश्य का एहसास भी केतु करवाता है।
और केतु का के बारे में एक और चीज़ है कि केतु जो है ना, भ्रम भी देता है, आत्मज्ञान भी देता है, कभी-कभी भटकाव भी देता है। तो ऐसे में जब वो डेढ़ साल तुला में रहेंगे तब क्या होगा? तो मेष वालों, 12 अप्रैल को जो केतु हैं वो आपके विवाह भाव, सप्तम भाव, जिसको पार्टनरशिप का भाव कहते हैं, यहाँ आएंगे। तो केतु के यहाँ आने से आप खासकर व्यवसायी हैं, साझेदारी का प्रस्ताव आपके जीवन में आ सकता है। इस समय किसी भी तरह का आप उद्यम में, कार्य में शामिल खुद को ना करें, क्योंकि आपके पास आने वाले प्रस्ताव में छिपे हुए कुछ ऐसे चीज़ें हो सकती है जो आपको चलकर हानि दे, आगे चलकर आपको आपके साथ धोखाधड़ी हो। तो इस धोखाधड़ी से आपको बचना होगा। और यदि पार्टनरशिप के काम में आप जुड़े हुए हैं तो इसमें आप अपने साथी के साथ संबंधों में बड़े मतभेद या टकराव आपके हो सकते हैं। इसका सीधा असर व्यवसाय में पड़ेगा। कहने का तात्पर्य, पार्टनरशिप के व्यवसाय आपके लिए थोड़ा सा गड़बड़ रहने वाला है। तो स्वास्थ्य को लेकर भी संभल के रहें, क्योंकि इस समय पीठ में दर्द, पैरों में दर्द होने की संभावना है और वैवाहिक जीवन में किसी तीसरे व्यक्ति के आने से आपके जीवन में समस्याएं हो सकती हैं। और केतु के दुष्प्रभाव से बचने के लिए शनिवार के दिन बरगद के वटवृक्ष होता है ना, बरगद का पेड़, आप उसके नीचे जल में कच्चा दूध, चीनी डालकर, आप थोड़ा सा काला तिल डालकर उसके नीचे डालें तो मुश्किलें कम होंगी। आप इस समय हल्दी का तिलक भी अपने माथे पर लगा सकते हैं, आपके लिए अच्छा होगा। अब देखिए, केतु का संबंध पार्टनरशिप यहाँ पर अवसर तो बढ़ाएगा, लेकिन संभल के रहना है। और विवाह, प्रेम विवाह, अंतरजातीय विवाह के योग बनेंगे। अगर आप प्रेम विवाह का इंतजार कर रहे हैं तो उत्तम वक्त है। नए कार्य शुरू होंगे। केमिकल, डॉक्टर, दवाई संबंधी कार्य करना इस पीरियड में लाभकारी रहेगा। वैवाहिक जीवन में थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता होगी और अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह आपका हो सकता है। लंबे समय से जो जीवन में समस्याएं थी वो समाप्त होगी। संतान प्राप्ति के योग हैं और आपके हर बाधा को समाप्त करते हुए उत्साह के साथ आप नया कार्य शुरू करेंगे। वैसे कोई पुराना मित्र नया कार्य शुरू करने के लिए आपको प्रेरित करेगा। बेवजह की यात्राओं पर थोड़े खर्च है, इसका ख्याल रखना है और थोड़ी बहुत आर्थिक मुश्किलें हैं। अपने कीमती सामान की सुरक्षा स्वयं करें, क्योंकि सामान चोरी होना, खोना जैसी चीज़ें हो सकती है। थोड़ा सा पेट का ध्यान रखें और हल्दी का तिलक लगाएं, विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें, खर्चों पर कंट्रोल करें। तो।